गुड मॉर्निंग एवरीवन। तो कैसे हैं आप सब? आई होप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो आज इस छोटी सी वीडियो में जो वो हम लोग डिस्कस करेंगे यूज़ ऑफ एट। आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं अगर, तो आपको बताइए कि इंग्लिश ग्रामर अगर आपके एग्ज़ाम में आता है तो उसमें प्रेपोजिशन जो वो होता ही है। तो एट का यूज़ वो इस पार्ट में देखेंगे। एट एग्ज़ाम में जो वो एट हो गया, इन हो गया, ऑन हो गया, ये जो वो बार बार पूछे जाते हैं कि कहाँ पे लगता है, एट कहाँ पे यूज़ करें, कहाँ पे नहीं करें, कहाँ पे एट लगाएँ, कहाँ पे इन लगाएँ, कहाँ पे ऑन लगाएँ, ये जो वो हमारे लिए जो वो मुसीबत हो जाती है। लेकिन जब आप डिटेल में जो वो देखेंगे, इन सब के यूज़ को जो वो अच्छे से जानेंगे, तो जो वो आप फिर आपको फिर एग्ज़ाम में प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। तो चलिए फिर ज़्यादा डिले ना करते हुए स्टार्ट करते हैं एट का यूज़। इसमें हम सभी बातें देखेंगे एट के बारे में कि एट को कहाँ कहाँ हम लोग जो वो यूज़ कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसको मैंने इरेज कर दिया। अच्छा, मैं ऐसा करता हूँ कि इस कैमरे को भी यहाँ से हटा देता हूँ ताकि मैं अच्छे से यहाँ पे जो वो लिख सकूँ। ओके, तो चलिए सबसे पहले देखते हैं एट का यूज वो हम लोग कहाँ कहाँ लगा सकते हैं। फर्स्ट देखिए, सबसे पहला यूज़ देखते हैं कि कोई एक निश्चित समय बताने के लिए जो वो हम लोग एट का यूज़ करते हैं। ठीक है, या इसको पहले सेंस देखते हैं कि जो एट होती है, एट होता है उसकी सेंस क्या आती है। देखिए, एट की जो सेंस आती है वो आती है कि जैसे पर हो गया या मे हो गया। ठीक है, अगर आपको ऐसी सेंस आए तो जो वो एट का यूज़ करना है। लेकिन आपको जो वो अब कहाँ कहाँ यूज़ करना है वो जो देखिए। सबसे पहले with point of time, with point of time मतलब एक निश्चित समय को बताने के लिए आप जो वो एट का यूज़ करिए। जैसे कि एग्जांपल लेते हैं साथ साथ में, हम जो वो लगभग पाँच से छः यूजेज वो देखेंगे एट के। लास्ट तक देखिए, आपको इसके बाद जो वो कोई और वीडियो जो वो नहीं देखने की ज़रूरत जो वो नहीं पड़ेगी। जैसे मैं अगर बोलूँ कि जैसे मैं अपना ही टाइम बता देता हूँ कि मैं जब वो एट आठ बजे पैदा हुआ था। ठीक है, तो मैंने लिख दिया मैं आठ बजे पैदा हुआ था। ठीक है, अब इसको ध्यान से समझिए, मैं आठ बजे पैदा हुआ था मतलब कि मैं जो वो पुरानी बात कर रहा हूँ, तो आई, मैं मतलब आई, ठीक है, पैदा हुआ था, पास्ट की बात हो रही है, आई के साथ वॉज सिंगुलर। ठीक है, वर तब लगता है जब प्लूरल होता है, मैं तो सिंगुलर हूँ, आई वॉज। पैदा होने को बोलते हैं बॉर्न, ठीक है, बी ओ आर एन। अब जब यहाँ पे ना पॉइंट ऑफ टाइम की बात हो रही है, मैं आठ बजे पैदा हुआ था, ठीक है, एक निश्चित टाइम की बात हो रही है, तो यहाँ पे जो टाइम से पहले ऐसे मैं लिख सकता हूँ कि आई बॉर्न Eight o'clock eight o'clock ठीक है। लेकिन यहाँ पे जो हम लोग इस पॉइंट ऑफ टाइम को बताने के लिए किसका यूज़ करेंगे, एट का। I was born at eight o'clock, ठीक है। जैसे एक और एग्जांपल लेते हैं। <clears throat> जैसे जैसे वो दस बजे घर आएगा, ठीक है, वो दस बजे घर आएगा। <clears throat> अब इसको देखिए, वो मतलब कि ही, ठीक है, ही बोल सकते हैं, ही आएगा भी क्योंकि अब फ्यूचर की बात आ रही है तो ही के साथ क्या लगाएंगे, will. He will come, he will come. अब दस बजे आएगा, पॉइंट ऑफ टाइम की बात हो रही है तो एट लगाएंगे पहले, फिर जो टाइम बताएंगे, एट टेन ओ क्लॉक, ठीक है। आप समझाइए, मैं पूरा नहीं लिख पा रहा हूँ, आप समझ गए होंगे कि टेन ओ क्लॉक लिखना है मैंने, ठीक है। <clears throat> तो यहाँ पे जब भी पॉइंट ऑफ टाइम की बात आ रही है तो आप लोग जो वो एट का यूज़ करेंगे। एक और देखते हैं, जैसे मैं बोलूँ कि मैं मैं आजकल ना देखिए आठ बजे के आसपास सो जाता हूँ, तो मैं <clears throat> अब मैं अब आठ बजे सो जाता हूँ, आठ बजे सो जाता हूँ, सो जाता हूँ, ठीक है। मैं पूरा नहीं लिख रहा हूँ, आप समझ गए होंगे। मैं अब आठ बजे सो जाता हूँ, तो आठ बजे एक पॉइंट ऑफ टाइम की बात हो रही है, तो I sleeps, I S L W E P S, I sleeps at ten now, अब के लिए नाउ मैंने लास्ट में लगा लिया, I sleeps at ten now, मैं अब दस बजे सो जाता हूँ, <clears throat> ठीक है। चलिए ये तो हुआ with point of time. Next जो यूज़ आ रहा है वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है <clears throat> और इसमें जो वो मुझे लगता है कि आपको कुछ नया जानने को जरूर मिलेगा, ठीक है। With small places, with small places, at का यूज़ वो कहाँ पे यूज़ होता है, मतलब एट का यूज़ कहाँ पे आप कर सकते हो, छोटी जगह को बताने के लिए, स्मॉल प्लेसेस। देखिए आपको पहले मैं एक ऐसे बताता हूँ, जैसे आप, जैसे मैं बोलूँ कि मैं जब कहाँ पे रहता हूँ तो मेरे जो गांव का नाम या पोस्ट ऑफिस का नाम, गांव का नाम तो आ, बहुत ही पर्सनल हो जाएगा, लेकिन मैं जब वो एक पो, पोस्ट ऑफिस का नाम बता देता हूँ, I live, I live in Sidhyani, ठीक है, S I D H Y A N I, I live in Sidhyani, मैं सिधियानी में रहता हूँ, ठीक है। आ, ये मैं इन इन जो वो कहाँ लग रहा है, लेकिन यहाँ पे एट आएगा। देखिए अभी अगर मैं बोलूँ कि जैसे Rewalsar, I live in Rewalsar, I live in Rewalsar, तो मैं जो रिवालसर में रहता हूँ, मैं सिधियानी में रहता हूँ। या बोल सकते हैं कि I live in Himachal Pradesh, ठीक है, I live in Himachal Pradesh, या बोलिए I live in India, ठीक है, तो वो भी आप बोल सकते हैं I live in India. जैसे मैंने यहाँ पे लिखा, इसको मैंने मिटा दिया। हम देख रहे हैं स्मॉल प्लेसेस के साथ वो एट का यूज़ कैसे करेंगे, कब करेंगे। I live in, आप इंडिया बोल दो uh, या हिमाचल प्रदेश बोल दो, या जो भी आपके जगह का नाम है, गांव का नाम है, वो जो वो यहाँ पे लगा दो। जैसे मैंने लगा दिया रिवालसर, ठीक है, रिवालसर। अब देखिए अब बात ऐसी है कि अगर मैं ऐसे बोलूँ कि आई लिव रिवालसर, मैंने पूरा नहीं किया रिवालसर, ठीक है। अब रिवालसर कहाँ पे है? रिवालसर हमारे हिमाचल प्रदेश में है या मंडी में है, रिवालसर मंडी, ठीक है। अगर मैं जो वो दो प्लेसेस को साथ में बताऊँ, एक मिनट, ठीक है, जैसे मैंने बोला I live Rewalsar in Mandi और यहाँ पे लगाऊंगा मैं एट। अब यहाँ पे समझिए कि यहाँ पे जो वो एट का यूज़, पहले तो मैं I live in Rewalsar लगा रहा था, I live in India लगा रहा था, I live in Himachal Pradesh लगा रहा था, लेकिन अब मैंने I live at Rewalsar लगाया, एट रिवालसर इन मंडी, मतलब मैं जो वो मंडी, मैं रिवालसर में रहता हूँ जो कि मंडी में है, ठीक है। अब मंडी जो वो एक बड़ा प्लेस हो गया और मंडी के कंपैरिजन में रिवालसर एक छोटा प्लेस है। मतलब जब ऐसी सेंस आए कि किसी जगह के अंदर ही दूसरी जगह है जहाँ पे आप रहते हैं, बड़ी जगह का नाम आ रहा है और उसके अंदर ही वो जगह है, मतलब एक स्मॉल प्लेसेस में काउंट हो रहा है रिवालसर, ठीक है। तो वहाँ पे हम लोग जो ऐसे नहीं करेंगे I live in Rewalsar in Mandi, no, हम बोलेंगे I live at Rewalsar in Mandi, ठीक है। और यूज़ देखिए, जैसे और भी बोल सकता हूँ मैं, I live at H P. अब एच पी क्या है, कहाँ है, इंडिया में है, इन इंडिया। तो I hope आप समझ गए होंगे जब इस टाइप का कंपैरिजन जैसा हो रहा हो, कंपैरिजन तो नहीं लेकिन आ, एक छोटी जगह, मतलब इंडिया के मुकाबले हिमाचल प्रदेश तो छोटा है, इंडिया के अंदर ही हिमाचल प्रदेश है, ठीक है। तो मैं जो वो हिमाचल प्रदेश में रहता हूँ जो कि इंडिया में है, ठीक है। I live in H P in India, ठीक है। तो कुछ ऐसी सेंस आए तो जो वो आप यूज़ करिए एट का, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ एक एक्सेप्शन भी हो सकती है, जैसे आप बोलेंगे मैंने बोला स्मॉल प्लेसेस के लिए आप जो वो एट का यूज़ कर सकते हैं, तो कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। जैसे आ, मैं बोलूँ कि राहुल, राहुल एक स्टोर में काम करता है, ठीक है। तो राहुल एक स्टोर पे काम करता है, तो क्या बोलूँगा मैं, आ, मैं बोलूँगा राहुल वर्क्स, अब यहाँ पे क्या लगाएं, अ स्टोर। आप बताइए कि यहाँ पे क्या यूज़ होता है। स्टोर एक छोटी सी जगह है, छोटा सा प्लेस है, ठीक है, एक एनक्लोज्ड जगह है, मतलब क्लोज है, तो वो उसके अंदर ही काम करता होगा, तो इन भी लगा सकते हैं। अब मैंने बोला कि छो, छोटी प्लेसेस के लिए एट भी लगा सकते हैं, तो यहाँ पे एक एक्सेप्शन ऐसा है कि आप जो यहाँ पे इन भी लगा सकते हैं, एट भी लगा सकते हैं, एक्सेप्शन हर जगह है, ठीक है। Rahul works at a store या इन अ स्टोर, बात एक ही है, मतलब एट भी यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे, इन भी यूज़ करते हैं। जैसे वो एक, वो एक होटल में रुका, तो वो एक होटल में रुका, तो he stay S T A stayed at a hotel, hotel, ठीक है। अब यहाँ पे एट यूज़ करें या इन यूज़ करें, ये फिर से यहाँ पे दोनों ही यूज़ हो सकते हैं, एट भी यूज़ हो सकता है, इन भी यूज़ हो सकता है, ठीक है। तो हमने बात की एट की कि कब हम लोग जो वो एट का यूज़ जो वो छोटे प्लेसेस के साथ जो वो कैसे करें। अब नेक्स्ट जो यूज़ आता है हमारा थर्ड या फोर्थ जो भी है, वो आता है कि विद नाइट, मतलब नाइट के साथ, नाइट मतलब कि रात के साथ जो वो एट लगाइए, या नून के साथ, नून मतलब दोपहर, जैसे अभी भी दोपहर का टाइम है। अ, जैसे अगर कोई मुझे पूछेगा कि आप दोपहर में कहाँ थे, तो मैं दोपहर में घर पर था, तो मैं लिख लेता हूँ उसको, मैं दोपहर में, एक मिनट, मैं दोपहर, दो, ठीक है, जो भी है, दोपहर में घर पर था, घर पर था, मैं दोपहर में घर पर था। I was, I was at home at noon, I was at home at noon. ये जो नून है दोपहर के लिए, मैंने यहाँ पे इसके लिए एट का यूज़ कर लिया यहाँ पे। तो एट का यूज़ आप देख रहे हैं कि देखिए होम के साथ भी एट लग रहा है, ठीक है, होम के साथ एट लगता है, लेकिन जो कुछ एक अलग-अलग सेंस में जो वो लगेगा, ठीक है। जैसे मैं बोलूँ कि हम रात में पढ़ते हैं, हम रात में पढ़ते हैं, तो we study at night, we study at night. तो एट जो वो नाइट के साथ हमने यूज़ कर लिया, ठीक है। जैसे और बोलूँ मैं कि वो रात में हॉस्पिटल गया, वो रात में हॉस्पिटल गया, ठीक है। तो वो के लिए he went, he went to hospital, क्या बोलूँगा, एट नाइट, एट नाइट। तो ये तो हमने देखा use of at with night या नून, रात या दोपहर के साथ वो एट का यूज़ होता है, ठीक है। जैसे एक और यूज़ है इसका कि जब हम ना कोई कॉस्ट बताते हैं, while telling, while telling the cost, मतलब कि कोई कॉस्ट बताने के लिए, कॉस्ट मतलब जैसे आप कोई किसी का मूल्य बता रहे हैं, जैसे प्याज, और जैसे मान लेते हैं कि मैं, मैं आजकल कितना होगा, थर्टी रुपीज़ के आसपास होगा या फोर्टी हो सकता है, थर्टी रुपीज़ के जी प्याज खरीद रहा हूँ, ठीक है, खरीद रहा हूँ। अब मैं मूल्य, मूल्य तो बता रहा हूँ कि मैं थर्टी रुपीज़ के जी, किसी ने मोबाइल पे पूछ लिया आप क्या कर रहे हैं, तो मैं बोलूँ, बोलूँगा कि मूल्य भी बताऊँगा, या किसी ने पूछ लिया कि आप कितने रुपीज़ के जी प्याज खरीद रहे हैं, ठीक है, तो मैं बोलूँगा कि मैं थर्टी रुपीज़ के जी प्याज खरीद रहा हूँ, ठीक है, रहा हूँ। अब रहा हूँ तो कंटिन्यूस, कंटिन्यूस टेंस में जो वो चला जाएगा, I am I am buy बोलते हैं ना खरीदने को, B U Y I N G, I am buying. प्याज को बोलते हैं onion, O N I O N, I am buying onion. अब यहाँ पे ना सिक्स जो भी है, कितना रुपीज़ है, थर्टी रुपीज़ के जी है, जितना भी है, ठीक है। तो उससे पहले मैं एट का यूज़ कर लूँगा, ठीक है, एट थर्टी रुपीज़ पर के जी, ठीक है। अब इस मूल्य से पहले मैंने एट का यूज़ कर दिया, तो मूल्य बताने के लिए आप एट का यूज़ करते हैं, ठीक है। या आ, कोई आ, फल फ्रूट ले लो, बनाना ले लो या एप्पल ले लो या कोई भी फल, या फल ही लिख देते हैं। यह फल महँगा है तो दो सौ रुपये के जी कर देते हैं, ठीक है। टू हंड्रेड रुपीज़ किलो बिक रहा है। अब बिक रहा है तो मैंने तो मूल्य बताया ना फिफ्टी रुपीज़, तो इस मूल्य के साथ मैं बोलूँगा this fruit, this fruit is selling, this fruit is selling at two hundred rupees पर के जी, ठीक है। तो फिर से आप जो वो इससे पहले एट का यूज़ करिए, मूल्य बताने के लिए एट का यूज़ होता है। चलिए एक और, एक और लास्ट यूज़, आप एट का यूज़ करते हैं फेस्टिवल के साथ। आप एट का यूज़ करते हैं फेस्टिवल या कोई इवेंट हो उसके साथ जो वो एट का यूज़ करते हैं। जैसे कोई फेस्टिवल मतलब कोई त्यौहार है, या इवेंट मतलब कोई ख़ास इवेंट या ख़ास अवसर है कोई, जैसे होली हो गया, दिवाली हो गई। जैसे मैं बोलूँ कि मैं कहीं बाहर हूँ तो मैं बोलूँगा मैं होली पे घर आऊँगा या होली में घर आऊँगा, बात एक ही है। मैं होली पर घर आऊँगा, ठीक है। मैं के लिए आई, ठीक है। अब आऊँगा तो अभी आया तो नहीं है, फ्यूचर की बात हो रही है, तो आई के साथ विल या सेल कुछ भी लगा लो। I will come, आऊँगा को कम बोलूँगा, I will come. अब होली पर आऊँगा तो क्या लगाएं? अब आपने देखिए ऐसा नहीं सोचना है कि सेंस वो पर की आ रही है, तो हमने देखा था सरफेस पर कोई चीज़ होती है तो ऑन लगाएं, ठीक है, नहीं ये तो फिर ऑन लगा देंगे, I will come on Holi, वो तो गलत हो गया, ठीक है। I will come at Holi, ठीक है। तो यहाँ पे जो वो एट का यूज़ होगा, क्योंकि होली क्या है, एक फेस्टिवल है, ठीक है। तो फेस्टिवल के साथ हम लोग एट लगाते हैं। और भी जैसे आ, हम दिवाली में वहाँ जाएंगे, जहाँ भी जाएंगे, ठीक है, हम दिवाली पर वहाँ जाएंगे, ठीक है, हम दिवाली पर वहाँ जाएंगे तो we will go there at Diwali, ठीक है, एट दिवाली। आप समझिए कि एट का यूज़ हो हम लोग कैसे कर रहे हैं, दिवाली के साथ लगाया हमने, कोई फेस्टिवल के साथ, कोई जन्मदिन है, कोई इवेंट खास अवसर पर, हम आ, हम मतलब कि किसी का जन्मदिन है, जन्मदिन पर आएंगे, हम जन्मदिन पर आएंगे, ठीक है, हम जन्मदिन, ये मात्रा ज़्यादा इस साइड से लगी, ठीक है, मात्राओं पे ध्यान मत दीजिए, थोड़ा सा इंग्लिश को समझिए, ठीक है। हम जन्मदिन पर आएंगे, ठीक है, आएंगे तो हम जन्मदिन पर घर घर नहीं, हम जन्मदिन पर आएँगे। We had come we had come at birthday ठीक है? B I R T H D A Y we had come at birthday ठीक है? तो यहाँ पे भी बर्थडे से पहले हमने एट का यूज़ किया, ठीक है? तो कुछ इस तरह से एट के यूज़ हमने देखे कि एट वो कहाँ, कब और क्यों लगाया जाता है, ठीक है? बताइए आपको ये वीडियो कैसी लगी। Thank you and have a nice day.